तो दोस्तों नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। देखिए सुबह के छः बजे आप लोग यहाँ पर क्लास ज्वाइन कर सकते हैं और यहाँ पर दोस्तों देखिए सिक्सटी क्वेश्चन का आप लोग रेगुलर जो है सेट लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए जिसमें से आप लोग का क्वेश्चन रहेगा Jharkhand GK, Jharkhand current affairs और झारखंड समसामयिकी से, ठीक है। ये तीनों सेक्शन से आप लोग का देखिए चालीस क्वेश्चन आप लोग का रहेगा और बीस क्वेश्चन आप लोग देखिए कंप्यूटर से आज यहाँ पर आप लोग का जो है होने वाला है टेस्ट। तो बिल्कुल दोस्तों वीडियो को आप लोग अच्छे तरीके से पूरा देखिए और अंतिम में आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों, जिसका आप लोग को देखिए आंसर कमेंट बॉक्स में देना है और इसका आंसर दोस्तों हम अगले दिन में आप लोगों को देखिए आंसर देंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, सबसे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए पुनः धालभूम का राजा बनाए जाने के एवज में अधिकतम कितना कर अंग्रेजों को जो है देना स्वीकार किया था? इसका सही आंसर होगा ए नंबर जो कि चार हज़ार रुपये, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों चार हज़ार रुपये इसका जो है सही आंसर होगा। जगन्नाथ ढाल को जो है अपदस्थ कर अंग्रेजों ने नींबू ढाल को जो है धालभूम का देखिए राजा बनाया था, ठीक है। जगन्नाथ ढाल को मतलब समाप्त कर और अंग्रेजों ने जो है नींबू ढाल को धालभूम का राजा बनाया था, जिसके कारण दोस्तों जगन्नाथ ढाल ने जो है अंग्रेजों के विरुद्ध जो है अपना विद्रोह विरोध जो है जारी रखा, ठीक है। और अंततः दोस्तों देखिए अंग्रेजों अंग्रेजों द्वारा जो है जगन्नाथ ढाल को सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में पुनः देखिए इसको जो है यहाँ पर पुनः जो है इसको देखिए गद्दी पर बैठाना पड़ा, ठीक है। जगन्नाथ ढाल को सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में अंग्रेज कम अंग्रेज यानी कंपनी शासन द्वारा जगन्नाथ ढाल को देखिए राजा जो है स्वीकार किए जाने के बाद विद्रोह देखिए समाप्त हो गया था, ठीक है। तो और यह जो विद्रोह दोस्तों आप लोग का देखिए जो कि ढाल विद्रोह चला, ठीक है, ढाल विद्रोह के रूप में देखिए चला। और यहाँ यह ढाल विद्रोह आप लोग का देखिए जो कि सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी से लेकर के सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी तक चला, जो कि यहाँ दस साल तक देखिए यह विद्रोह कायम रहा, चलते रहा, ठीक है। चलिए सो हम लोग अगले क्वेश्चन देखते हैं। और ध्यान रखिए सो अंग्रेजों के जो है अंग्रेजों के विरुद्ध यह जो है ढाल विद्रोह प्रथम विद्रोह उठा। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए झारखंड के किस क्षेत्र में तिलका आंदोलन का प्रसार था? ये क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए झारखंड के किस क्षेत्र में तिलका आंदोलन का प्रसार था? तो इसका सही आंसर है बी नंबर जो कि संथाल परगना क्षेत्र में, ठीक है। ध्यान रखिए सो तिलका आंदोलन जो कि आप लोग का यहाँ पर चला कितना से कितना तक, तेरह सत्रह सौ तिरासी से लेकर के सत्रह सौ पचासी तक देखिए आप लोग का जो है तिलका आंदोलन यहाँ पर देखिए चला। ये किसके नेतृत्व में दोस्तों? तिलका मांझी के नेतृत्व में देखिए तिलका आंदोलन चला, ठीक है। प्रमुख केंद्र दोस्तों इस आंदोलन का जो है प्रमुख केंद्र कहाँ पर था? तो वन चोर वन चरीजोर, ठीक है, वन चरीजोर, वन चरीजोर दोस्तों हम लोग अभी देखिए वन चरीजोर को देखिए अभी जो है भागलपुर के नाम से देखिए जाना जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखिए सो वन चरीजोर को जो है अभी भागलपुर के नाम से जाना जाता है। वन चरीजोर देखिए इसका जो है प्रमुख केंद्र था युद्ध का, ठीक है। इस प्रमुख केंद्र दोस्तों इसका जो कहाँ पर था, मतलब कहाँ था इसका, तो वन चरीजोर था, जो कि अभी ना अभी देखिए भागलपुर के से भागलपुर से भागलपुर नाम से जो है जाना जाता है, ठीक है।
इस आंदोलन का दोस्तों प्रमुख केंद्र था वनचरिजोर, ठीक है। देखिए प्रचार प्रसार के लिए दोस्तों क्या प्रयोग किया तिलका मांझी ने, तो दोस्तों ध्यान रखिए साल के पत्ते का जो है प्रचार प्रसार के लिए देखिए इसका प्रयोग किया, साल का पत्ता, ठीक है। तेरह जनवरी सत्रह सौ चौरासी को जो है तिलका मांझी ने तीर से मारकर क्लीवलैंड को जो है हत्या कर दी थी, ठीक है। तेरह जनवरी सत्रह सौ चौरासी को, ठीक है, तेरह जनवरी सत्रह सौ चौरासी को जो है तिलका मांझी ने तीर से मारकर क्लीवलैंड को जो है हत्या कर दी थी। और सत्रह सौ पचासी ईस्वी में दोस्तों ध्यान रखिएगा, सत्रह सौ पचासी ईस्वी में अंग्रेजों द्वारा जो है तिलका मांझी को धोखे से देखिए गिरफ्तार कर लिया। और दोस्तों ध्यान रखिए भागलपुर के जो है बरगद पेड़ में इसे देखिए फांसी पर जो है लटका दिया था, ठीक है। झारखंड के स्वतंत्रता सेनानी में सर्वप्रथम शहीद होने वाला सेनानी तिलका मांझी है। देखिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसके साथ लड़ते हुए गंगा नारायण की मृत्यु हो गई थी? तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन आप लोगों का देखिए विद्रोह से क्वेश्चन ही है, इनमें से किसके साथ लड़ते हुए गंगा नारायण की मृत्यु हो गई थी? तो इसका सही आंसर होगा सी नंबर दोस्तों, जो कि चेतन सिंह, ठीक है, चेतन सिंह इसका देखिए राइट आंसर होगा। ध्यान रखिए भूमिज विद्रोह के नेतृत्व करता है दोस्तों गंगा नारायण है, ठीक है। भूमिज विद्रोह के जो है नेतृत्वकर्ता कौन है? तो गंगा नारायण। भूमिज विद्रोह दोस्तों आप लोग का कब से कब तक चला? तो देखिए अठारह सौ इकतीस से लेकर के अठारह सौ बत्तीस ईस्वी तक देखिए आप लोग का जो है भूमिज विद्रोह चला। भूमिज, भूमिजों ने दोस्तों ध्यान रखिएगा, भूमिजों द्वारा जो है जंगल महल के क्षेत्रों में लूटपाट करने के कारण देखिए इन्हें जो है अंग्रेजों द्वारा चुहाड़ कहा जाता है, ठीक है। अंग्रेजों द्वारा इसको जो क्या कहा जाता है, चुहाड़ कहा जाता है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि जंगल महल के क्षेत्रों को देखिए लूटपाट के कारण जो है अंग्रेजों ने देखिए इन्हें जो है चुहाड़ नाम से जाना, अंग्रेजों द्वारा देखिए चुहाड़ नाम दिया गया, ठीक है। इसका नेतृत्व करता जैसे हम आपको बताएँ गंगा नारायण जो है इसका देखिए नेतृत्व करता है। इस विद्रोह का देखिए प्रसार मुख्यतः दोस्तों सिंहभूम तथा बीरभूम क्षेत्र में था। ध्यान रखिएगा दोस्तों भूमिज विद्रोह का देखिए प्रसार आप लोग का कहाँ से कहाँ तक है, सिंहभूम तथा बीरभूम क्षेत्रों में था। देखिए अगला क्वेश्चन है, रोलेट रोलेट एक्ट के विरोध में रांची में इनमें से किसके नेतृत्व में सत्याग्रह किया गया? तो रोलेट एक्ट के विरोध में दोस्तों ध्यान रखिएगा रांची में जो है किसके नेतृत्व में सत्याग्रह किया गया, तो ये बोरेश्वर सहाय और गुलाब तिवारी, ये दोनों ही कथन आप लोग का जो है सही होगा। सी नंबर देखिए ऑप्शन आप लोग का जो है सही सही होगा। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा रोलेट एक्ट का विरोध जो है उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में देखिए किया गया, ठीक है। ये क्वेश्चन देखिए एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों, रोलेट एक्ट कब हुआ, तो उन्नीस सौ उन्नीस, ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। ब्रिटिश सरकार ने दोस्तों भारतीयों द्वारा जो है सरकार विरोधी गतिविधियों पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से सिडनी रोलेट रिपोर्ट के आधार पर जो है एक कानून पारित किया, जिसके पूरे देश भर में जो है, पूरे देश भर के में जो है देखिए व्यापक विरोध किया गया। झारखंड में, झारखंड में इस कानून का भी देखिए विरोध जो है किया गया अलग-अलग स्थानों पर, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग का ये रहा, मानभूम में झारखंड सत्याग्रह क्यों किया गया था? मानभूम में झारखंड सत्याग्रह क्यों किया गया था? ये क्वेश्चन का देखिए आंसर क्या होगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा ए नंबर, ठीक है, जो कि कांग्रेस नेता अतुल चंद्र घोष की जो है गिरफ्तारी के विरोध में, ठीक है, कांग्रेस नेता अतुल चंद्र घोष की गिरफ्तारी के विरोध में देखिए झारखंड मानभूम में जो झारखंड के मानभूम में झंडा सत्याग्रह जो है किया गया था, ठीक है। चलिए बात करते हैं यहाँ पर देखिए आप लोग का जो है झंडा सत्याग्रह है, देखिए जो कि 6 से लेकर के 13 अप्रैल 1945, ठीक है, 6 से लेकर के 13 अप्रैल 1945 को जो है राष्ट्रीय सप्ताह घोषित किया गया था, ठीक है, राष्ट्रीय सप्ताह घोषित किया गया था। मानभूम में जो है कांग्रेस कांग्रेस के नेता चंद्र घोष को जो है राष्ट्रीय सप्ताह के दौरान कांग्रेसी झंडा फहराने का आरोप लगाकर गिरफ्तार कर लिया गया। इसके परिणाम स्वरूप दोस्तों लोगों ने जो है झंडा सत्याग्रह जो है शुरू कर दिया। तो दोबारा रिपीट कर रहे हैं, देखिए 6 से लेकर के 13 अप्रैल 1945 को जो है राष्ट्रीय सप्ताह घोषित किया गया था। मानभूम के जो है कांग्रेस के नेता अतुल चंद्र घोष को राष्ट्रीय सप्ताह के दौरान कांग्रेसी झंडा फहराने का आरोप लगाकर गिरफ्तार कर लिया गया। इसके परिणाम स्वरूप जो है लोगों ने झंडा सत्याग्रह जो है शुरू कर दिया, ठीक है। इसका देखिए सही आंसर होगा आप लोग का ए नंबर। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने किस प्रेस को बेचकर उससे प्राप्त धनराशि का प्रयोग रांची में मदरसा की स्थापना हेतु किया था? तो ये क्वेश्चन का देखिए आंसर क्या होगा, ए नंबर दोस्तों, जो कि आप लोग का देखिए ए नंबर जो कि अलबेलाग प्रेस, ठीक है, अलबेलाग प्रेस को देखिए बेचकर रांची में जो है मदरसा की स्थापना हेतु इस धनराशि का देखिए प्रयोग किया गया था, अलबेला अलबेलाग प्रेस को बेच करके। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिए ब्रिटिश सरकार सॉरी हाँ सॉरी देखिए ब्रिटिश सरकार ने जो है होम रूल आंदोलन के दौरान मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को जो है रांची में नज़रबंद करके रखा था, ठीक है। ब्रिटिश सरकार ने होम रूल आंदोलन के दौरान मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को जो है रांची में नज़रबंद करके रखा था। इन्होंने दोस्तों ध्यान रखिएगा 1917 में जो है रांची में अंजुमन इस्लामिया और मदरसा इस्लामिया की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक है। ध्यान रखिए इन्होंने दोस्तों 1917 ईस्वी में रांची के रांची में जो है अंजुमन अंजुमन इस्लामिया और मदरसा इस्लामिया की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक है। अगले क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग का ये है, देखिए संथालों के बीच उत्कृष्ट कार्य करने हेतु निम्न में से किसे केसर ए हिंद की उपाधि से नवाजा गया? देखिए क्वेश्चन नंबर अगला है आप लोगों का, ये क्वेश्चन नंबर सेवन है आप लोगों का। इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर क्या होगा दोस्तों, सी नंबर, ठीक है। यहाँ पर देखिए आप लोग का सही आंसर क्या होगा, सी नंबर जो कि डॉक्टर एंड्रू कैम्पबेल, इसका देखिए सही आंसर होगा। इसे जो है संथालों का देवदूत भी कहा जाता है, इसे देखिए संथालों का जो है देवदूत भी कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखिए इसे संथालों का जो है इसे देवदूत भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, बिहार से अलग वनांचल नाम से एक राज्य के गठन की मांग किस पार्टी द्वारा की गई थी? बिहार से अलग वनांचल ग्राम वनांचल नाम से एक राज्य के गठन की मांग किस पार्टी द्वारा जो है की गई थी? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? देखिए बी नंबर जो कि भाजपा, ठीक है, बिहार से अलग वनांचल नाम से एक राज्य के गठन की मांग किस पार्टी द्वारा की गई थी? तो यहाँ पर देखिए भाजपा इसका जो है सही आंसर होगा। देखिए उन्नीस सौ अंठानवे में उन्नीस सौ अंठानवे में जो है केंद्र सरकार ने बिहार विधानसभा द्वारा पारित संकल्प के आधार पर जो है वनांचल राज्य से संबंधित बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक तैयार कर उसकी स्वीकृति हेतु बिहार सरकार को जो है भेजा, ठीक है, जिसे बिहार विधानसभा से नामंजूर कर दिया, ठीक है, उसको स्वीकृति नहीं दिया, ठीक है। फिर दोस्तों हुआ क्या, फिर देखिए 25 अप्रैल 2000 को जो है बिहार सरकार द्वारा अलग झारखंड राज्य के लिए बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 को जो है स्वीकृति प्रदान की गई, ठीक है। दोबारा रिपीट कर दे रहे हैं, देखिए उन्नीस में जो है केंद्र सरकार ने बिहार विधानसभा द्वारा पारित संकल्प के आधार पर वनांचल राज्य से संबंधित बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक तैयार कर उसकी स्वीकृति हेतु बिहार सरकार को जो है भेजा, जिसे यहाँ पर जिसे क्या हुआ उसको देखिए स्वीकृति के लिए भेजा था लेकिन उसको जो है खारिज कर दिया, ठीक है। बिहार विधानसभा ने देखिए नामंजूर कर दिया, ठीक है। वो फिर दोस्तों क्या हुआ, 25 अप्रैल 2000 को जो है बिहार सरकार द्वारा अलग झारखंड राज्य हेतु बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 को जो है स्वीकृति प्रदान की गई। देखिए आप लोगों का अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, किस वर्ष झामुमो से आजसू पार्टी अलग हो गई? किस वर्ष झामुमो से आजसू पार्टी अलग हो गई? इसका देखिए सही आंसर क्या होगा सी नंबर, ठीक है, उन्नीस सौ सतासी में। यहाँ पर देखिए झामुमो पार्टी दोस्तों जो कि आजसू झामुमो जो है आजसू से दोस्तों मतलब पूरी तरह देखिए आप लोग का अलग हो गया था उन्नीस सौ सतासी में, ठीक है, उन्नीस सौ सतासी में देखिए पूरी तरह जो है अलग हो गया था। देखिए आजसू दोस्तों जिसको हम लोग देखिए इसका हम लोग पूरा नाम बोलते हैं ऑल झारखंड स्टूडेंट्स एसोसिएशन, ठीक है, ऑल झारखंड स्टूडेंट्स एसोसिएशन, जिसका स्थापना दोस्तों ध्यान रखिए 22 जून उन्नीस सौ छियासी को किया गया। आजसू पार्टी की स्थापना 22 जून उन्नीस सौ छियासी को देखिए किया गया, ठीक है। देखिए 22 जून उन्नीस सौ छियासी ईस्वी को जो है झामुमो के निर्मल महतो एवं शिबू सोरेन के जो है नेतृत्व में जमशेदपुर में जो है all all Jharkhand students association जिसको हम लोग आजसू बोलते हैं दोस्तों नामक संगठन की जो है स्थापना की गई, ठीक है। कहाँ पर दोस्तों? जमशेदपुर में, ठीक है। कब दोस्तों? 22 जून उन्नीस सौ छियासी, ठीक है, उन्नीस सौ छियासी दोस्तों ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ छियासी को जो है झामुमो के निर्मल महतो एवं शिबू सोरेन के नेतृत्व में जो है जमशेदपुर के जमशेदपुर में जो है ध्यान रखिएगा, जमशेदपुर में जो है यहाँ पर आजसू नामक संगठन की जो है स्थापना की गई। सूर्य सिंह बेसरा ने जो है खून के बदले खून की जो है रणनीति की घोषणा की थी, ठीक है। इस यहाँ पर इस संगठन में दोस्तों ध्यान रखिए सूर्य सिंह बेसरा ने जो है खून के बदले जो है खून की रणनीति की घोषणा की थी, ध्यान रखिएगा सूर्य सिंह बेसरा को। प्रथम अध्यक्ष दोस्तों आजसू पार्टी का दोस्तों किसको बनाया गया था? देखिए प्रभाकर तिर्की को देखिए इसका जो है प्रथम अध्यक्ष के रूप में देखिए बनाया गया था। और प्रथम महासचिव जो है सूर्य सिंह बेसरा, सूर्य सिंह बेसरा जो है प्रथम महासचिव के रूप में देखिए इसको जो है बनाया गया था, ठीक है। इस पार्टी का दोस्तों गठन जो है देखिए जेएमएम की छत्र छाया में देखिए किया गया था, ध्यान रखिएगा आजसू पार्टी का गठन जो है जेएमएम की छत्र छाया में किया गया था। जैसे हम आपको बताएं दोस्तों अभी की जो है इसका देखिए मतलब जैसे कि निर्मल महतो और शिबू सोरेन के नेतृत्व में किया गया था दोस्तों, झामुमो झामुमो के निर्मल महतो और शिबू सोरेन के नेतृत्व में, ठीक है। तो मतलब मतलब पूरी तरह से दोस्तों की जो है झामुमो यानी जेएमएम, ठीक है, जेएमएम की छत्र छाया में ही हुआ था इस पार्टी का गठन, ठीक है। उन्नीस सौ छियासी में हुआ था तो गठन जो है उन्नीस सौ छियासी में हुआ था। अलग कब हुआ था? तो उन्नीस सौ सतासी में देखिए अलग हुआ था, ठीक है। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, नागवंशी शासक फनी मुकुट राय की हत्या किसने की थी? नागवंशी शासक फनी मुकुट राय की हत्या किसने की थी? यहाँ पर देखिए इसका सही आंसर बागदेव सिंह ने, ठीक है, बागदेव सिंह ने जो है देखिए नागवंशी शासक फनी मुकुट राय की जो है हत्या की थी। देखिए फनी मुकुट राय ने जो है अपनी राजधानी सुतियांबे को देखिए बनाया था, वहाँ एक सूर्य मंदिर का जो है निर्माण कराया, ठीक है। ध्यान रखिए सो फनी मुकुट राय ने अपनी राजधानी को जो है सुतियांबे को बनाया और वहाँ जो है एक सूर्य मंदिर का निर्माण कराया, ठीक है। फनी मुकुट राय ने दोस्तों ध्यान रखिएगा अपने राज्य में गैर आदिवासी को भी आश्रय दिया, ठीक है। फनी मुकुट राय ने अपने राज्य अपने राज्य में जो है गैर आदिवासी को भी आश्रय दिया और आश्रय पाने वाले गैर आदिवासी दोस्तों कौन थे? तो देखिए भाव राय, ठीक है, भावरा श्री भाव राय, ठीक है, भाव राय श्रीवास्तव को जो है अपना दीवान बनाया। गैर आदिवासी था दोस्तों, जिसको फनी मुकुट राय ने देखिए अपने राज्य में जो है आश्रय देने के लिए उसे आश्रय दिया और यहाँ पर देखिए इसको जो है दीवान बनाया अपना भाव राय श्रीवास्तव को, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। देखिए मुंडा राजा के बाद जो है दोस्तों ध्यान रखिएगा मुंडा राजा के बाद जो है नागवंश द्वारा अपना राज्य देखिए स्थापित किया गया, ठीक है, मुंडा रा, मुंडा राज के बाद, ठीक है, मुंडा राज के बाद जो है नागवंश द्वारा देखिए अपना राज्य देखिए स्थापित किया गया। अंतिम मुंडा राज दोस्तों ध्यान रखिएगा मुंडा राजा कौन रहा? तो मदरा मुंडा रहा, ठीक है, तथा अन्य नेताओं की जो है सर्वसम्मति से चौंसठवीं ईस्वी में, ठीक है, चौंसठ ईस्वी में, ठीक है, ध्यान रखिएगा चौंसठ ईस्वी में जो है फनी मुकुट राय को जो है राजा चुना गया। देखिए नागवंश का जो है इसे आदि पुरुष भी कहा जाता है सुन फनी मुकुट राय को। अगला क्वेश्चन आप लोग का देखिए ये रहा, झारखंड की जनजातियों में प्रचलित इन विवाहों में गलत मिलान का देखिए चयन करना है आप लोगों को।
चलिए इसका सही आंसर क्या होगा दीजिए, डी नंबर देखिए इसका सही आंसर आएगा, जो कि उपयुक्त सभी सत्य आप लोग करेगा, ठीक है। जैसे कि सेवा विवाह में क्या होता है, विवाह पूर्व जो है वर द्वारा अपने सास ससुर की जो है सेवा की जाती है, ठीक है। वर द्वारा देखिए अपने सास ससुर की सेवा की जाती है विवाह पूर्व सेवा विवाह में। हट विवाह में क्या होता है, लड़की जो है जबरदस्ती अपने होने वाले पति के घर रहती है। हरण विवाह में क्या होता है, लड़के द्वारा जो है लड़की का हरण करके विवाह किया जाता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, संथाल जनजाति में त्योहारों की शुरुआत किस माह में होती है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर आप लोग का क्या होगा, देखिए सी नंबर, ठीक है। यहाँ पर देखिए सी नंबर आप लोग का जो है राइट आंसर होगा। आषाढ़ महीना में जो है संथाल जनजाति का त्योहारों का शुरुआत होता है, सी नंबर इसका देखिए सही आंसर होगा आषाढ़ महीना। देखिए दोस्तों संथालों की त्यौहार की बात करें तो देखिए बा परब, जो संथाल दोस्तों बा परब किसको बोलते हैं, सरहुल को देखिए बा परब बोलते हैं, ठीक है। सरहुल को जो है बा परब के नाम से देखिए जाना जाता है सो संथाल जनजाति में। देखिए एक इसका दोस्तों पर्व होता है देखिए एरोक, एरोक दोस्तों देखिए नाम सुनेंगे, हालांकि रेगुलर क्लास का क्लास कर रहे हैं तो, तो एरोक देखिए जो कि आषाढ़ महीने में, आषाढ़ महीने में देखिए बीज बोते समय देखिए मनाया जाता है एरोक पर्व, ठीक है। इसका एक पर्व होता है दोस्तों देखिए हरियाड़, ठीक है। देखिए हरियाड़ जो है देखिए सावन महीना में धान की हरियाली आने पर जो है अच्छी फसल के लिए देखिए जो है हरियाड़ का देखिए हरियाड़ पर्व जो है मनाते हैं, ठीक है। इस तरह से देखिए कई सारे पर्व देखिए संथालों का होता है, ये सब प्रमुख त्यौहार है तो आप लोग को जो है ध्यान में रखना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, उरांव जनजाति में दो मित्र, उरांव जनजाति में दो मित्र की पत्नियां आपस में एक दूसरे को किस नाम से बुलाती है? उरांव जनजाति में दो मित्र की पत्नियां आपस में एक दूसरे को देखिए किस नाम से बुलाती है? लारिन, संगिनी, ये दोनों ही कथन इसका जो है सही आंसर होगा सी नंबर, ठीक है। उरांव जनजाति में दो मित्र की पत्नियां आपस में एक दूसरे को देखिए किस नाम से बुलाती है? लारिन, संगनी, ये दोनों ही कथन आप लोग का जो है देखिए सही आंसर होगा। देखिए इस जनजाति में दोस्तों यानी उरांव जनजाति में जो है ध्यान रखिएगा आपसी मित्रता की जाती है, ठीक है। लड़कियां जो है इस प्रकार बने मित्र को गोई या करमडार मतलब करमडार कहते हैं, ठीक है। लड़कियां जो है इस प्रकार बने मित्र को क्या कहते हैं, तो ध्यान रखिए इसमें गोई या फिर देखिए करमडार कहते हैं, ठीक है। और लड़के दोस्तों क्या कहते हैं, लड़के देखिए लार या संगी कहते हैं। लड़के देखिए क्या कहते हैं, लड़के जो है लार या संगी कहते हैं, ठीक है। विवाह के उपरांत, विवाह के बाद, ठीक है, लड़कों की जो है पत, पत्नियां आपस में जो है एक दूसरे को लारिन या संगिनी बुलाती है, ठीक है। जैसे यहाँ पर आपको बताएं लारिन या संगिनी बुलाती है। लड़का देखिए इस तरह के मित्रता को क्या कहता है, लार या संगी। और जैसे विवाह होता है दोस्तों इन लड़कों का, उनकी पत्नियां देखिए क्या बोलते हैं, लारिन और संगिनी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, तिलमी का किला इनमें से किस जिले में अवस्थित है? तो तिलमी का किला दोस्तों इनमें से किस जिले में अवस्थित है? देखिए खूंटी, खूंटी दोस्तों ध्यान रखिए कर्रा, कर्रा नामक स्थान, खूंटी के कर्रा नामक स्थान पर देखिए जो है किला स्थित है। इसका निर्माण दोस्तों ध्यान रखिएगा सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी, ठीक है, सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में जो है अकबर नामक एक नागवंशी ठाकुर ने जो है मोक्ष प्राप्ति के उद्देश्य से कराया था, ठीक है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में यहाँ पर देखिए तिलमी का किल, तिलमी किला का निर्माण किया था जो कि खूंटी में स्थित है। सत्रह सौ सैंतीस में देखिए अकबर नामक जो है एक नागवंशी ठाकुर ने मोक्ष प्राप्ति के उद्देश्य से तिलमी किला का जो है निर्माण कराया था। देखिए अगला क्वेश्चन है, नागफेनी का किला इनमें से किस स्थान पर अवस्थित है? नागफेनी का किला इनमें से किस स्थान पर अवस्थित है? आंसर होगा देखिए सिसई, ठीक है, ध्यान रखिए सिसई इसका जो है सही आंसर होगा। देखिए नागफेनी का, इसको देखिए नागफेनी का किला दोस्तों, या इसका देखिए पूरा नाम है नागफेनी का राजमहल, ठीक है, ध्यान नागफेनी का राजमहल, ठीक है। दोस्तों ध्यान रखिएगा पुरातात्विक दृष्टि से इसके निर्माण का जो है समय कब है, देखिए सत्रह सौ चार ईस्वी में जो है अनुमानित है पुरातात्विक दृष्टि से, ठीक है। इसके अवशिष्ट दीवारों पर जो है एक आलेख है, इसके दोस्तों अवशिष्ट दीवारों पर जो है एक आलेख है जिसमें पत्थर पर एक राजा और उसकी सात रानियाँ तथा एक कुत्ते का जो है चित्र अंकित है, ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों इसका। चलिए अगले क्वेश्चन देखते हैं। पूर्वी सिंहभूम के घाटशिला में स्थित रंकिनी देवी मंदिर की देवी रंकिनी इनमें से किसकी कुल देवी है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि पूर्वी सिंहभूम घाटशिला में स्थित रंग रंकिनी देवी मंदिर है, जहाँ पर दोस्तों रंकिनी देवी इनमें से जो है किसकी कुल देवी है आपको ये बतानी है। इसका सही आंसर आप लोग का देखिए क्या होगा, ए नंबर जो कि ढालभूम राजाओं की, ठीक है। इस मंदिर का जो है निर्माण दोस्तों ध्यान रखिएगा महुलिया, ठीक है, महुलिया पहाड़ी पर जो है किया गया था। इस मंदिर का निर्माण दोस्तों कहाँ पर किया गया है? तो देखिए महुलिया पहाड़ी पर जो है इस मंदिर का निर्माण किया गया था। दोस्तों ध्यान रखिएगा जहाँ जो है नर बलि की प्रथा का नर नर बलि की प्रथा जो है देने का प्रचलन था, लेकिन हालांकि उसको समाप्त कर दिया गया, लेकिन जहाँ पर जो है नर बलि प्रथा यहाँ पर देखिए देने का प्रचलन था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, धनबाद में अवस्थित इनमें से कौन सा मंदिर भूमि तथा पृथ्वी के जनजातीय देवता को समर्पित है? धनबाद में अवस्थित इनमें से कौन सा मंदिर भूमि तथा पृथ्वी के जो है जनजातीय देवता को समर्पित है? इसका सही आंसर होगा ए नंबर जो कि भूपरो मंदिर, ठीक है, ध्यान रखिए सो धनबाद में जो है अवस्थित इनमें से कौन सा मंदिर जो है भूमि तथा पृथ्वी के जो है जनजातीय देवता को समर्पित है? तो यहाँ पर देखिए भूपरो मंदिर इसका जो है सही आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों डोमकच क्या है देखिए आपको बताना है, ठीक है। देखिए डोमकच इसका आप लोग का सही आंसर क्या है ए नंबर, ठीक है, जो कि विवाह गीत है, विवाह नृत्य भी है दोस्तों, ध्यान रखिए डोमकच जो है आप लोग का नृत्य भी है और विवाह गीत भी है, दोनों में इसका देखिए मतलब उपयोग किया जाता है। देखिए यह जो है स्त्री प्रधान नृत्य है डोमकच दोस्तों, ध्यान रखिए जो कि आप लोग का स्त्री प्रधान नृत्य है। इस नृत्य का प्रदर्शन देखिए विवाह के अवसर पर जो है किया जाता है, ठीक है। विवाह के पूर्व से ही वर तथा कन्या के घर में, घर के जो है आंगन में रात्रि में देखिए जो है महिलाओं के दो दल होते हैं, ठीक है। रात्रि में महिलाओं द्वारा जो है यहाँ पर यह गीत का आयोजन किया जाता है और महिलाओं का देखिए दो दल होता है इसमें, एक दल जो है क्या करता है गीत उठाता है और दूसरा दल जो है उन गीतों की जो है कड़ियों को दोहराता है, ठीक है। इस गीत का दोस्तों देखिए कई प्रकार हैं, कई भेद हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं जसपुरिया, असमिया, झुमटा, ये सब देखिए जो इनके जो है प्रकार हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, हेरो पर्व मुख्य रूप से झारखंड की इनमें से किस जनजाति में प्रचलित है? तो हेरो पर्व दोस्तों ध्यान रखिएगा हो जनजाति में जो है प्रचलित है, ठीक है। इसका देखिए अर्थ है दोस्तों, हेरो का देखिए अर्थ क्या होता है, छींटना या बुआई करना, ठीक है। देखिए हो जनजाति द्वारा जो है माघे तथा बाहा पर्व के बाद देखिए इसका जो है आयोजन किया जाता है। कोल्हान क्षेत्र में देखिए जनजाति द्वारा जो है मनाया जाता है, ठीक है। यह पर्व दोस्तों खेतों में बोए गए बीज की सुरक्षा के लिए देखिए मनाया जाता है। यह पर्व जो है खेतों में बोए गए बीज की सुरक्षा के लिए जो है मनाया जाता है हो जनजाति द्वारा हेरो पर्व। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, झारखंड के नट, मलाट तथा गुलगुलिया जातियों में इनमें से कौन सी भाषा देखिए प्रचलित है? झारखंड के नट, मलाट तथा गुलगुलिया जातियों में इनमें से कौन सी भाषा प्रचलित है? इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? ए नंबर, ठीक है, जो कि जिप्सी। देखिए जिप्सी भाषा जो है, जिप्सी भाषा देखिए प्रचलित है नट, मलाट, गुलगुलिया में, ठीक है। ध्यान रखिए जिप्सी भाषा देखिए प्रचलित है। यह यह भाषा जो है झारखंड के सीमित क्षेत्र में ही बोली जाती है, ठीक है। जिप्सी भाषा देखिए झारखंड के सीमित क्षेत्र में ही बोली जाती है। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, नागपुरी भाषा से संबंधित प्रमुख रचना नागवंशी वाली, नागवंशवाली, ठीक है, नागवंशवाली की रचना किसने की? नागपुरी भाषा से संबंधित प्रमुख रचना नागवंशवाली की रचना किसने की? इसका सही आंसर क्या होगा? देखिए डी नंबर होगा जो कि देखिए बेनीराम महता, इसका देखिए सही आंसर आएगा। अगले क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस राज्य के साथ झारखंड राज्य के सर्वाधिक जिलों में सर्वाधिक जिलों की सीमाएँ लगती है? ठीक है, निम्न में से किस राज्य के साथ झारखंड राज्य के सर्वाधिक जिलों की सीमाएँ लगती है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? देखिए डी नंबर होगा, जो कि यहाँ पर पश्चिम बंगाल और बिहार, ये दोनों ही देखिए आप लोग का जो है सही आंसर आएगा। दोस्तों हम लोग देखिए इसके जिलों की बात, मतलब ये जो जिले हैं दोस्तों, देखिए जैसे आप देख रहे हैं झारखंड राज्य के सर्वाधिक जिलों की सीमाएँ लगती है, तो यहाँ पर देखिए पश्चिम बंगाल और बिहार इसका जो है सही आंसर आएगा, ठीक है। तो देखिए बिहार से देखिए कौन कौन से जिले जो है मतलब लगते हैं, कौन कौन से मतलब सटते हैं दोस्तों, देखिए हम बात बता रहे हैं आपको। गढ़वा, पलामू, चतरा, हजारीबाग, आप मैप निकाल के देख सकते हैं, ठीक है। हजारीबाग, कोडरमा आ जाएगा, गिरिडीह आ जाएगा, देवघर भी आ जाएगा, दुमका भी आ जाएगा, गोड्डा भी आ जाएगा और साहिबगंज आ जाएगा। तो इतना जो है देखिए बिहार राज्य से मतलब सटे हुए हैं, ठीक है, पड़ोसी हैं बोलिए तो।
मैंने स्पर्श कर रहा है, ठीक है, मैंने छूता है। देखिए पश्चिम बंगाल से हम लोग देखिए देख, देखा जाए तो देखिए साहिबगंज आप लोग आ जाएगा, पाकुड़ आ जाएगा, दुमका आ जाएगा, जामताड़ा आ जाएगा, धनबाद आ जाएगा, बोकारो आ जाएगा, रामगढ़ आ जाएगा, रांची आ जाएगा, सरायकेला खरसावां आ जाएगा और एक दोस्तों पूर्वी सिंहभूम आ जाएगा, ठीक है। तो आप लोग को देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए उड़ीसा से अगर हम लोग देखें तो दोस्तों ध्यान रखिएगा उड़ीसा से ज़्यादा तो ये नहीं, उड़ीसा में देखिए कौन कौन मतलब बात करते हैं, देखिए पूर्वी सिंहभूम है, सरायकेला खरसावां है, पश्चिमी सिंहभूम है, सिमडेगा, ये सब देखिए जिला जो है उड़ीसा से स्पर्श करती है। और उत्तर प्रदेश दोस्तों जो कि ध्यान रखिए गढ़वा जिला देखिए उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश से जो है स्पर्श करती है, ठीक है। यहाँ अगला क्वेश्चन देखिए, झारखंड राज्य के किस जिले की सीमा किसी भी अन्य राज्य से संलग्न नहीं होती है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा दोस्तों देखिए खूंटी और लोहरदगा, ठीक है, ये दो जिले हैं झारखंड के जो देखिए किसी अन्य राज्य से जो है आ, मतलब सीमा से देखिए संलग्न नहीं होता है। तो दोस्तों आप लोग को ध्यान रखना है खूंटी और लोहरदगा को। डी नंबर इसका जो है सही आंसर आएगा। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए फल्गु नदी का उद्गम क्षेत्र आपको देखिए बतानी है। तो फल्गु नदी का उद्गम क्षेत्र दोस्तों कहाँ पर है देखिए, तो छोटा नागपुर पठार, ठीक है, इसका ए नंबर आप लोग का सही आंसर होगा। फल्गु नदी का उद्गम क्षेत्र आप लोग का जो है छोटा नागपुर पठार है। दोस्तों देखिए फल्गु नदी की हम लोग इस मुहाना की बात करें देखिए कहाँ पर जाके मिल जाती है, देखिए पुनपुन नदी में जो है यह जाकर के मिल जाती है, ठीक है। इसकी सहायक नदियाँ की बात करें निरंजना, जिसको हम लोग देखिए लीलाजन लीलांजन भी बोलते हैं, एवं मोहाना, ठीक है, एवं मोहाना, निरंजना और मोहाना जो ये सब देखिए इसका जो है सहायक नदियां हैं। यह नदी दोस्तों देखिए, यह नदी की विशेषता क्या है, खासियत क्या है दोस्तों, यह जो नदी है पितृपक्ष के समय जो है, पितृपक्ष के समय स्नान एवं पिंडदान हेतु जो है लोग आते हैं इस नदी में, ठीक है। झारखंड में देखिए केवल उद्गम है, इस नदी का जो है झारखंड में केवल उद्गम है, सिर्फ निकलता है। अफवाह क्षेत्र दोस्तों इसका जो है बिहार राज्य में है। तो आप लोग को ध्यान रखना, तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है झारखंड में सिर्फ कौन सा नदी का देखिए उद्गम है, तो सिर्फ आप लोग का मतलब उद्गम सिर्फ देखिए आप लोग का फल्गु नदी का, और अफवाह क्षेत्र इसका जो है देखिए बिहार पड़ता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अगला क्वेश्चन है जे ई पी सी का पूरा नाम क्या है, आपको ये बतानी है। इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर क्या होगा दोस्तों, सी नंबर, ठीक है, जो कि झारखंड इंजीनियरिंग, सॉरी इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा बी नंबर, जो कि झारखंड एजुकेशन प्रोजेक्ट काउंसिल आप लोग का जो इसका देखिए सही आंसर होगा बी नंबर। देखिए झारखंड के करंट अफेयर्स समसामयिकी से क्वेश्चन हम आप लोगों के लिए अप्लाई करके आए हैं। देखिए यहाँ पर है पहला क्वेश्चन है, झारखंड औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2021 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? क्वेश्चन नंबर पहला है, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्वेश्चन डी नंबर, जो कि उपयुक्त सभी। यहाँ पर देखिए बात हो रही है, यह नीति जो है एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को देखिए लागू मानी जाएगी। यह देखिए सात वर्षों के लिए प्रभावी होगी। इसमें पाँच लाख लोगों को जो है रोजगार एवं एक लाख करोड़ के जो है निवेश का जो है लक्ष्य निर्धारित किया गया है। उपयुक्त उपयुक्त सभी इसमें जो है सही आंसर होगा। आप लोगों का क्वेश्चन था झारखंड औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2021 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो यह नीति देखिए एक अप्रैल दो इक्कीस को लागू मानी जाएगी। यह सात वर्षों के लिए प्रभावी होगी। इसमें पाँच लाख लोगों को जो है रोजगार एवं एक लाख करोड़ के निवेश का जो है लक्ष्य निर्धारित किया गया है। अगले क्वेश्चन देखिए, झारखंड औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2021 में कुल कितने क्षेत्रों को जो है प्राथमिकता प्रदान की गई है? क्वेश्चन नंबर सेकंड है, इसका सही आंसर होगा दोस्तों डी नंबर, ठीक है। यहाँ पर देखिए आठ इसका देखिए राइट आंसर होगा। झारखंड औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2021 में जो है आठ यहाँ पर कुल क्षेत्रों को जो है प्राथमिकता दी गई है। देखिए हाल ही में जनजातीय समाज की संस्कृति और परंपराओं के उत्थान हेतु मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा रांची के करमटोली में निम्न में से किस भवन का शिलान्यास किया गया? हाल ही में देखिए जनजातीय समाज की संस्कृति और परंपराओं के उत्थान हेतु मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा रांची के करमटोली में निम्न में से किस भवन का शिलान्यास किया गया? क्वेश्चन नंबर थ्री है, इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ए नंबर, जो कि देखिए घूमकुड़िया राइट आंसर होगा, ठीक है, घूमकुड़िया। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे झारखंड आंदोलनकारी चिन्हितकरण आयोग का अध्यक्ष बनाया गया? निम्न में से किसे झारखंड आंदोलनकारी चिन्हितीकरण आयोग का अध्यक्ष बनाया गया? ये क्वेश्चन नंबर देखिए फोर है, इसका सही आंसर होगा डी नंबर, जो कि दुर्गा उरांव, ठीक है। अगले क्वेश्चन यहाँ पर चलते हैं, देखिए झारखंड के किस सांसद को नरेंद्र मोदी मंत्रिमंडल में केंद्रीय शिक्षा परियोजना, केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री बनाया गया है? झारखंड के किस सांसद को नरेंद्र मोदी मंत्रिमंडल में केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री बनाया गया है? तो इसका सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए बी नंबर, जो कि अन्नपूर्णा देवी, इसका देखिए सही आंसर होगा, ठीक है, बी नंबर इसका जो है सही आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नीति आयोग द्वारा देश भर के 112 आकांक्षी जिलों की रैंकिंग में रांची को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? नीति आयोग द्वारा देश में, देश भर में देखिए 112 आकांक्षी जिलों की रैंकिंग में रांची को देखिए कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? Question number six A number होगा, जो कि पहला रैंक में, ठीक, पहला रैंक इसको देखिए प्राप्त हुआ है। अगले क्वेश्चन देखिए, झारखंड जनजातीय सलाहकार परिषद के अध्यक्ष कौन है? सेवन देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ए नंबर, जो कि हेमंत सोरेन। झारखंड जनजातीय सलाहकार के परिषद अध्यक्ष हेमंत सोरेन है। एट है दोस्तों देखिए, निम्न में से किसे 2021 का नागार्जुन पुरस्कार प्रदान किया गया है? क्वेश्चन नंबर आठवां है, सी नंबर देखिए इसका सही आंसर होगा, जो कि ज्ञानेंद्र पति इसका देखिए राइट आंसर होगा, ठीक है, ज्ञानेंद्र पति। नवा नंबर देखिए, झारखंड के किस स्थान पर झारखंड राज्य क्रिकेट एसोसिएशन एवं बोकारो स्टील प्लांट के सहयोग से राज्य का तीसरा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा? झारखंड के किस स्थान पर झारखंड राज्य क्रिकेट एसोसिएशन एवं बोकारो स्टील प्लांट के सहयोग से राज्य का तीसरा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा? क्वेश्चन नंबर देखिए नाइन है, सही आंसर होगा आप लोग का बी नंबर दोस्तों ध्यान रखिएगा, ठीक है, बी नंबर जो कि बोकारो में।
अगले क्वेश्चन देखिए, स्मार्ट सिटी मिशन की योजना के क्रियान्वयन में झारखंड को देश भर में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? स्मार्ट सिटी मिशन के योजना की क्रियान्वयन में झारखंड को देश भर में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? क्वेश्चन नंबर टेन है, सही आंसर आएगा सो ए नंबर, जो कि देखिए पहला स्थान। अगले क्वेश्चन देखिए, झारखंड बिजली वितरण निगम द्वारा उपभोक्ताओं की सुविधा हेतु कौन सा ऐप शुरू किया गया है? क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ए नंबर दोस्तों, जो कि easy bill self billing app, ठीक है, ए नंबर। क्वेश्चन ट्वेल्व देखिए, सीबीआई निदेशक सुबोध कुमार जायसवाल झारखंड के किस जिले के रहने वाले हैं? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा डी नंबर, जो कि धनबाद।
दोस्तों अगर यदि आप लोग झारखंड के किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो देखिए चक्षु पब्लिकेशन दोस्तों आप लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन बुक लेकर के आया है झारखंड सामान्य ज्ञान, जो कि फुल्ली लेटेस्ट एडिशन पर आधारित दोस्तों 2022 आप लोग देख सकते हैं। जैसे कि किसी भी एग्जाम दोस्तों, चाहे आप जे जे पी एस सी हो, JSSC हो, जे टेट हो, जे एस ई आर सी हो, एस आई हो, पुलिस कांस्टेबल हो, यहाँ पर दोस्तों किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए ये बेस्ट बुक है। सो चक्षु पब्लिकेशन का ये बुक है, बहुत ही बढ़िया बुक है, आप लोग इस बुक को देखिए परचेज कर सकते हैं और दोस्तों अपना जो है पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हैं Jharkhand gk के साथ। यहाँ पर देखिए तीन हज़ार महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों को यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर देखिए इस बुक में जो है दिया हुआ है दोस्तों, जो कि बिल्कुल latest current affairs full fully so latest edition पर यहाँ पर देखिए इस बुक को यहाँ पर देखिए दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग किसी भी बुक को देखिए परचेज करते हैं, किसी भी तरह का डाउट रहे तो यहाँ पर देखिए हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है, यहाँ पर कॉल भी कर सकते हैं दोस्तों, या तो फिर आप इस व्हाट्सएप मैसेज भी कर सकते हैं। इस बुक में दोस्तों खासियत यह है कि देखिए सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर जितने भी चैप्टर आते हैं झारखंड बुक में दोस्तों, यहाँ पर इस यहाँ पर विषय सूची दे दिया हुआ है, सारा चीज़ यहाँ पर देखिए आप लोग का जो है यहाँ पर देखिए मतलब विषय सूची के अंतर्गत यहाँ पर सारा चैप्टर आप लोगों को जो है जितना भी आता है यहाँ पर देखिए दे दिया हुआ है, ठीक है। आप लोग अच्छे तरीके से दोस्तों देख सकते हैं और अच्छे और जो है मतलब आप लोग जो है पढ़ाई कर सकते हैं। इस बुक में से और भी हम आपको दिखा, जैसे सैंपल के तौर पर देखिए झारखंड सामान्य परिचय, ये पहला चैप्टर है। इस चैप्टर में दोस्तों चैप्टर जैसे आप लोग का देखिए खत्म होता है, आप लोगों को यहाँ पर जो है परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्न भी दिया हुआ है, ठीक है। जैसे कि आप परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रखता है एग्जाम में। जब आप दोस्तों एग्जाम जा एग्जाम देने जाते हैं तो आप लोग से ये सब आप लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट रखता है, जहाँ पर आप लोग जो जरूरी है दोस्तों जो एग्जाम में पूछा जाता है बार बार वो सब सवाल देखिए आप लोग का जो है दिया हुआ रहता है, हर चैप्टर के जो है लास्ट में दिया हुआ है। तो इस तरह से आप लोग देखिए बुक को परचेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हुआ है, आप लोग दोस्तों बुक को जो है परचेज कर सकते हैं।
देखिए अगला क्वेश्चन है S double A M A R का पूर्ण रूप आपको बतानी है दोस्तों। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? थर्टीन है देखिए इसका सही आंसर होगा ए नंबर दोस्तों, जो कि strategic action for elevation of malnutrition and anaemia reduction इसका जो है सही आंसर होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखिए फोर्टीन, झारखंड के खूंटी जिले के कर्रा प्रखंड के किस गांव से पानी रोको पौधा रोपो अभियान की शुरुआत की गई है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, सही आंसर होगा ए नंबर, जो कि गुनी।
अगले क्वेश्चन देखिए फिफ्टीन है, दीनदयाल स्वावलंबन योजना के तहत झारखंड के किस जिले को पायलट जिला के रूप में चुना गया है? फिफ्टीन है, देखिए अंतिम क्वेश्चन है आप लोगों का करंट अफेयर समसामयिकी से, तो डी नंबर होगा जो कि खूंटी।
तो देखिए अब सारे क्वेश्चन आप लोग का देखिए कंप्यूटर का है और आप लोग का देखिए बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आप लोग का देखिए आंसर देना है। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए सी, बेसिक, कोबाल और जावा डैश भाषाओं के उदाहरण है। इस क्वेश्चन का दोस्तों आंसर आप लोग क्या दीजिएगा, डी नंबर, ठीक है, जो कि हाई लेवल इसका देखिए सही आंसर होगा, ठीक है। सी, बेसिक, कोबाल और जावा का देखिए कौन सी भाषा का उदाहरण है, तो हाई लेवल की भाषा का उदाहरण है। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए सेकंड है, अधिकांश वेबसाइट में मेन पेज डैश होता है जो शेष वेबसाइट के डोरवे का काम करता है, डोरवे का काम करता है, ठीक है। इसका सही आंसर होगा बी नंबर, जो कि होम पेज, ठीक है। अधिकांश वेबसाइट का जो है मेन पेज होम पेज होता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखिए, मेल अकाउंट में एक स्टोरेज एरिया होता है जिसे अक्सर डैश कहते हैं, तो इसका सही आंसर क्या होगा सी नंबर आंसर होगा इसका, जो कि मेल बॉक्स, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखिए, डैश एक बॉक्स है जिसमें कंप्यूटर सिस्टम के सर्वाधिक, ठीक है, डैश, डैश एक बॉक्स है जिसमें कंप्यूटर सिस्टम के सर्वाधिक महत्वपूर्ण भाग होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, सही आंसर होगा डी नंबर, जो कि सिस्टम यूनिट। अगले क्वेश्चन देखिए, डिजिटल घड़ी में किस प्रकार का कंप्यूटर पाया जाता है? फाइव है, सही आंसर होगा सी नंबर, जो कि देखिए एम, देखिए एम्बेडेड कंप्यूटर, ठीक है, एम्बेडेड कंप्यूटर इसका जो है सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन देखिए, मॉडम किससे जुड़ा होता है? सिक्स है, सही आंसर होगा डी नंबर, जो कि यहाँ पर देखिए आप लोग का फोन लाइन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर देखिए पेज प्रीव्यू मोड में आप क्या करेंगे दोस्तों, ठीक है, पेज प्रीव्यू मोड में आप क्या करेंगे, सेवन है, सही आंसर होगा देखिए ए नंबर, जो कि देखिए ओपन डॉक्यूमेंट के सभी पेज जो है देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, वह हार्ड ड्राइवर, ठीक है, वह हार्ड, वह हार्डवेयर, सॉरी, वह हार्डवेयर जो आपके कंप्यूटर के डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में बदलता है, जो टेलीफोन लाइनों पर भेजा जा सकता है, कहलाता है। क्वेश्चन नंबर आठवां है, सही आंसर होगा डी नंबर, जो कि देखिए मॉडेम। नाइन देखिए, डैश जो है कंप्यूटर का वह भाग होता है जो अंक गणितीय कैलकुलेशन कर सकता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, सही आंसर होगा डी नंबर, जो कि ए एल यू। टेन देखिए, डैश से जो है गेम खेलना आसान हो जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन, सही आंसर होगा बी नंबर दोस्तों, जो कि जॉयस्टिक। इलेवन देखिए, डैश जो है डैश व्यू दिखाता है कि मार्जिन, हेडर और फुटर के साथ छापे हुए पेज पर कंटेंट कैसे दिखेगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा डी नंबर, जो कि पेज लेआउट, ठीक है, यहाँ पर डी नंबर इसका जो है सही आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व यहाँ पर यहाँ पर देखिए ये रहा आप लोग का ट्वेल्व। जैसे ही आप डॉक्यूमेंट, ग्राफ और पिक्चर बनाते हैं आपका कंप्यूटर डाटा को डैश में होल्ड करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, सही आंसर होगा डी नंबर, जो कि देखिए मेमोरी, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखिए थर्टीन है, जब दोनों तरफ से हाशिए सीधे और सम हो तो इसका अर्थ डॉक्यूमेंट में क्या होगा, आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, ए नंबर देखिए इसका सही आंसर होगा, ठीक है। ये रहा देखिए ए नंबर जो कि फुल फुल जस्टिफिकेशन है, ठीक है। जब दोनों तरफ हाशिए सीधे और सम हो तो इसका जो है अर्थ डॉक्यूमेंट में फुल जस्टिफिकेशन है। अगले क्वेश्चन देखिए फोर्टीन है, डिजिटल फोटो स्कैंड इमेजेस को B M P, P N G, J P G, T I F या जी I F जैसे एक्सटेंशन के साथ डैश ग्राफिक के रूप में टिपिकल स्टोर किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर क्या होगा, फोर्टीन ए नंबर होगा, जो कि वेक्टर। देखिए फिफ्टीन है, डैश जो है एक कंप्यूटर है जो इंटरनेट से जुड़ा होता है तथा एक स्पेशल सॉफ्टवेयर चलाया चलाता है, ठीक है, और इंटरनेट पर जो है दूसरे कंप्यूटर को वेब मैसेज भेजा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, इसका सही आंसर होगा डी नंबर, जो कि वेब सर्वर द्वारा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, यूजर द्वारा जो है फाइलें, यूजर द्वारा फाइलें सेव और डिलीट किए जाने के बाद दक्षतापूर्वक उपयोग में लाए ना जा सके ऐसे अत्या ऐसे अत्यधिक छोटे स्टोर्ड स्टोर डाटा के जो है स्केटर्ड, ठीक है, एरिया रह जाते हैं जिनसे डैश हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर क्या होगा, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, तो डी नंबर होगा, जो कि यहाँ पर देखिए फ्रेगमेंटेशन। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए डैश जो है इंटरनेट स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, इसका सही आंसर होगा ए नंबर, जो कि T C P I P. Eighteen देखिए निम्नलिखित में से कौन सा जो है कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है जो वेब बेस्ड इंफॉर्मेशन को एक्सेस करने वाले प्रत्येक कंप्यूटर द्वारा प्रति प्रयुक्त स्टैंडर्ड सेट करता है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, सही आंसर होगा सी नंबर, जो कि एच टी टी पी। नाइनटीन देखिए उन सॉफ्टवेयर टूल्स को डैश कहते हैं जिनकी सहायता से कोई व्यक्ति विशिष्ट कार्य के लिए कंप्यूटर का उपयोग करता है। Question number nineteen so D number इसका सही आंसर होगा, जो कि एप्लीकेशन। क्वेश्चन ट्वेंटी देखिए अधिकृत उपभोक्ताओं के बीच डैश हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर एवं आंकड़ों की समझदारी करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी होगा ए नंबर देखिए इसका सही आंसर होगा, जो कि नेटवर्क।
तो दोस्तों देखिए कल का क्वेश्चन था आप लोगों का, दुर्जन साल को सम्राट द्वारा हीरे की अपनी विशेषज्ञता के कारण झारखंड के किस शासक ने जेल से रिहा कर दिया था? यहाँ पर देखिए जहांगीर जो है इसका सही आंसर आएगा, ठीक है। तो दोस्तों देखिए आज का क्वेश्चन आप लोग का, निम्नलिखित में से जो है किस राज्य का लोक नृत्य कर्मा है? तो देखिए आप लोगों को जो इसका आंसर देना है, यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है झारखंड और छत्तीसगढ़, केवल झारखंड, केवल छत्तीसगढ़, झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश। रेगुलर क्लास करने वाले जरूर इसका आंसर दीजिएगा। चलिए कमेंट आप लोग जरूर कीजिएगा, सो चाहे आपको आए ना आए क्वेश्चन, फिर भी आप कमेंट कीजिए, खोज के कमेंट कीजिए, कहीं से भी आंसर ढूंढिए और कमेंट कीजिए दोस्तों, ठीक है, ताकि आप लोगों को क्वेश्चन को देखिए याद रह सके। और दोस्तों अगर आप कमेंट अब मान लीजिए नहीं कर रहे हैं, आप जान रहे हैं, सोच रहे हैं कमेंट नहीं करेंगे, ऐसी बात नहीं है, कमेंट आप कीजिए, जानना तो फिर भी अच्छी बात है। चलिए कमेंट करना जरूरी है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों धन्यवाद।